surguja के हरिहरपुर में कोयले की खदानों से हसदेव अरण्य को बचाने के लिए पिछले काफी समय से आंदोलन कर रहे गांव के लोगों ने छांव के लिए लकड़ी, बांस और पत्ते से मड़ैया बना रखी है। यह मड़ैया भी गांव के लोगों के पक्के इरादे की तरह काफी मजबूत है, जिसके नीचे बैठकर वे आने वाले हर एक मौसम में अपनी लड़ाई जारी रखने का इरादा रखते हैं। लेकिन उन्हें यह भरोसा भी है कि सरकार खदानों को निरस्त कर उनकी मांगें पूरी करेगी और वह दिन भी आएगा जब वे अपनी जीत के जश्न के साथ त्यौहार मनाएंगे। हसदेव अरण्य बचाओ मुहिम की गूंज surguja के जंगलों से निकलकर छत्तीसगढ़ सहित पूरे देश में फैल गई है। देश भर के करीब सौ से अधिक संगठनों ने इस आंदोलन का समर्थन किया है। इस आंदोलन को समर्थन देने के लिए अब देश भर से बहुत से सामाजिक कार्यकर्ता 28 जून को राजधानी raipur में जुटने वाले हैं। उसके बाद 29 तारीख को surguja के हरिहरपुर में हसदेव अरण्य बचाओ के मंच पर इकट्ठा होंगे। इस आंदोलन को समर्थन देने सामाजिक कार्यकर्ता medha patkar, हनान मौला, किसान नेता डॉक्टर सुनीलम, उल्का महाजन, विपुल सामंत राय सहित कई लोग आने वाले हैं। वर्तमान स्थिति यह है कि यहाँ अभी पेड़ों की कटाई रोक दी गई है, लेकिन बताया जा रहा है कि यहाँ पर प्रस्तावित कोयला खदान के लिए बिजली के जो खंभे गड़ाए गए थे उन पर बिजली के तार लगाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से सरकार की नीयत पर ग्रामीणों के मन में संशय बना हुआ है। हरिहरपुर में पिछले काफी समय से धरना दे रहे ग्रामीण क्या सोचते हैं, इस बारे में उनसे बात करने हमारे साथी manish jaiswal उनके बीच पहुंचे। सुनिए उनसे क्या बात हुई।
नमस्कार, मैं हूं manish jaiswal और आप देख रहे हैं खबरों की दीवार CGWALL। इस वक्त मौजूद हूं surguja जिले में, surguja जिले के हरिहरपुर में, जहां पर हसदेव बचाओ आंदोलन चल रहा है, जिसकी धमक पूरे देश और प्रदेश में छाई हुई है और सियासत भी इस पर गर्म है, गर्म है। सरकार ने फिलहाल इस क्षेत्र को होल्ड पर रखा हुआ है। आइए जानते हैं धरना स्थल पर ही, से ही आंदोलनकारियों से कि वर्तमान स्थिति कैसी है। बताइए अभी स्थिति क्या चल रही है यहाँ पर?
जी देखिए, हम यहाँ पे धरना में दो मार्च से बैठे हुए हैं, जिसकी धमक देश तक चली गई और वो धमक आज भी बनी हुई है।
हम्म।
लोग पीछे नहीं हटे हैं।
जो अभी जो जो सरकार जो वर्तमान में अभी जो होल्ड में रखी है, उस पर लोगों की भरोसा नहीं है। लोग सोच रहे हैं कि नहीं ये होल्ड ना करके मतलब सीधी निरस्त कर दे।
मतलब ये किन प्रकरण कुछ ना कुछ करके बाद में ये चालू भी कर सकते,
जी, बाद में क्या है, होल्ड करने के बाद बाद में खोल देंगे होल्ड को, फिर ओपन कर देंगे, फिर काम चालू करेंगे। तो उससे अच्छा है कि हमारे जो आंदोलनकारी जो साथी हैं वो उनका जो मंशा बन चुका है कि नहीं, जब तक सरकार निरस्त नहीं करेगी तब तक हमारी आंदोलन बिल्कुल बिल्कुल यहाँ से हटेंगे नहीं।
यहाँ से डटेंगे नहीं एकदम। बता रहे हैं कि अभी यहाँ पर खदान में कुछ काम वाम बंद पड़ा है, कुछ चालू है, क्या स्थिति है यहाँ की अभी?
जी देखिए, वो तो होल्ड में रख दिए हैं कि यहाँ पे जो परसा खदान जो है और परसा ईस्ट केते बासन का जो फेज़ टू का जो पेड़ कटाई रोक दी गई है और काम नहीं होना है करके होल्ड किए हैं। लेकिन क्या है, इनकी जो परसा खदान के लिए जो बिजली की जो पोल बिछाई गई है जिसमें यथावत काम चल रही है अभी।
मतलब अंदर ही अंदर काम भी चल रहा है।
जी चल रही है, तो हम कैसे माने कि मतलब सरकार होल्ड में की है।
अच्छा, बस ये जंगल पेड़ों की कटाई बंद कर दी,
जी, पेड़ों की कटाई बस बंद है, लेकिन बाकी तो उनका जो बिजली पोल का जो तार का फेंसिंग चल रही है।
वो आपको जो दिखाई दे रहा है और भी कुछ कुछ चल रहा होगा अंदर ही अंदर।
जी जी जी, मैंने फ़ोटो खींचा है, मेरे पास सबूत है।
अच्छा,
कल आज भी कर रहे थे।
काम चालू है उन लोग का, मतलब
जी, हमने जा जा के रोकते हैं तो फिर बोलते हैं कि नहीं थोड़ा सा करना है, ये करना है। तो भाई ऐसा क्यों करना है, जब रोका गया है रोक देना चाहिए।
तो रोक देना चाहिए एकदम।
बिल्कुल।
मतलब अभी भी जो नीति है सरकार की ढुल्लम ढुल्लम लग रही है बिल्कुल एकदम,
जी जी, हम इस पर अभी भरोसा नहीं किए हैं।
भरोसा नहीं कर सकते एकदम।
जी जी।
और स्थिति बताइए, अभी तो खेती किसानी का समय है, अभी आप लोग धरना स्थल पर रहेंगे तो रोजगार फिर कैसे चलेगा, पेट कैसे चलेगा एकदम?
जी देखिए, खेती किसानी का समय है, हम भी जानते हैं। हमारे पास भी यदि ये जुगाड़ है, हम क्या है कमा के पर साल कमा के जो रखे हैं घर में, हमारा जो बोलते हैं डेली बोलते हैं, उसमें बांध के रखे हैं। हमारा कोठी है, उसमें हम साल भर का खाने का हमने व्यवस्था कर लिया है। अगर नहीं भी कमाएंगे तो हम साल भर कमा के रखे उसी से खा खा सकते हैं।
जंगल मतलब आपको भूखे नहीं मरने देगा एकदम।
भूखे जंगल कहाँ मरने देगी ना। जंगल से हम देखिए अभी जब मौसम आएगा, पानी गिरेगा तो जंगल से कई प्रकार की हमारे पास आए। कल चौबीस तारीख है।
ए उनतीस तारीख कार्यक्रम के बारे में
जी, हम क्या है अट्ठाईस तारीख को हमारे जो पंद्रह राज्य के जो हमारे आंदोलनकारी साथी जो मुख्य रूप से जो हैं वो आ रहे हैं अट्ठाईस तारीख को। हसदेव के बारे में raipur में रखेंगे, मतलब एक बड़ा सम्मेलन है। और उसके बाद में उनतीस तारीख को हमारे हसदेव में यहाँ पे बहुत बड़ा एक सम्मेलन टाइप का मतलब सम्मेलन है।
बड़े बड़े सामाजिक कार्यकर्ता आ रहे हैं यहाँ पे एकदम,
जी जी, यहाँ पे देखिए medha patkar जी, मेधा medha patkar जी आ रहे हैं यहाँ पे।
Megha Patkar, हाँ,
तो हमको भरोसा लग रहा है कि हमारे साथ में पूरा देश से मतलब यहाँ पे
और भी बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण लोग आ रहे हैं।
जी जी, क्या है देखिए अभी जो लड़ाई हुआ जिसमें हमारे साथ सौ आंदोलनकारी संगठन हमारे साथ जुड़ गई है। आवाज़ भी कह रहे कि हम आपके साथ हैं।
और जंगल बचाने के लिए पूरा मतलब जो आ, सामाजिक कार्यकर्ता लोग जुट चुके हैं आप लोग के साथ एकदम।
जी बिल्कुल, हमारा सौ संगठन हम कभी नहीं सोचे थे कि हमारे साथ में जुड़ेंगे कि इस जंगल को बचाने के लिए, लेकिन आज जुड़ चुके हैं।
प्रदेश के मुख्यमंत्री के नाम से CGWALL के माध्यम से क्या संदेश देना चाहते हैं?
जी देखिए, हम तो यही संदेश देना चाहते हैं कि मुख्यमंत्री जी हमारी जो मांग है वो पूरी करें, जो खदान जो आवंटित है उसको निरस्त कर दें।
निरस्त कर दे बस एक
जी निरस्त कर दे, फिर हम आ, आ, भाई हम एक त्यौहार के रूप में मनाएंगे, बड़ा त्यौहार मनाएंगे।
बड़ा त्यौहार होगा, मतलब।
छत्तीसगढ़ में कांग्रेस सरकार की खुशी को मतलब खुशी देने के लिए हम बड़ा रूप से त्यौहार मनाएंगे।
अब राहुल गांधी भी आपके साथ में हैं,
जी वो तो पंद्रह दो हज़ार पंद्रह में भी आके बोले थे कि हम आपके साथ में हैं।
उम्मीद है आपको पूरी?
जी देखिए क्या है, अब अभी भी बोल रहे हैं कि हम उजड़ने नहीं देंगे, लोगों के साथ में हैं, तो हमें तो उम्मीद है, लेकिन हमारा मुख्यमंत्री जी मान जाए ना।
बाबा मान चुके हैं।
बाबा जी तो आके मान चुके हैं क्योंकि हमारा विधायक है, वो विधायक है, मतलब आके बोल चुके हैं, मंत्री भी है, पंचायत मंत्री हैं, तो आके बोल चुके हैं कि आप एकजुट रहिए, आपकी ज़मीन है, आपकी जंगल है, आप नहीं देना चाहोगे तो कौन लेगा।
हाँ,
तो हम पर भरोसा है, हम भरोसा कर रहे हैं हमारे मंत्री जी को, हमारे विधायक जी को, कि हमने उनको वोट दे के जिताया है।
मतलब लगता है आपको लगभग लगभग आप लोग की मांगे लगभग मान ली गई, लेकिन ये बीच में जो बिजली बिजली का खंबा अम्बा लगाने लगा रहे हैं तो थोड़ा संशय की स्थिति बनी हुई है अभी भी,
देखिए क्या है, एक कंपनी तो भाई अब आ, वो अपना जीत करेगी, लेकिन जीत पे नहीं चलेगी ना, नहीं चलेगा।
नहीं चलेगा,
जो हमारी जो ज़मीन है हम देंगे तब उनकी चलेगी। अगर
कंपनी के कुछ लोग बता रहे थे अभी जो काम वाम करते हैं कि यहाँ पर कोयले का प्रोडक्शन कम हो गया है, पहले पंद्रह सोलह गाड़ियाँ रैक निकलती थी, अब छः सात रैक निकल गया है, रोजगार की कमी आ गई है, खदान बहुत जल्दी बंद हो जाएगी। वास्तविकता है क्या ये? आप लोग को ज़्यादा जानकारी होगी।
जी देखिए, यहाँ पे 2012-13 में यहाँ पे खदान चालू है परसा ईस्ट के पास। यहाँ पे जो 15 साल जो चलना था जो खदान परसा ईस्ट के पास, वो सात साल में ख़त्म हो गई। तो कोयला तो धक्का धक जाएगी ही। जब ख़त्म हो गई तो सात साल का जो पेच बचा है उसमें तो कोयला कम होगा ही।
हो गई
और इसमें क्या है, जो रोज़गारों का भी मतलब नुकसान कंपनी की है, उसकी भरपाई कौन करेगी? और आगे बोल रहे हैं कि नहीं हमारे पास कोयला संकट है, ये तो सच्चाई है ना, दिख रहा है। जो पंद्रह साल चलना था वो सात साल में कैसे ख़त्म हुआ, तो कोयले कहाँ गए भाई?
सात साल में ख़त्म हो गया वो एकदम। हम्म। तो पंद्रह साल का कोयला सात साल में ख़त्म हो गया, आप लोग के लिए भी आश्चर्य की बात है।
जी
और यहाँ मान लीजिए खदान खुल गई, यहाँ भी वैसी स्थिति आएगी, फिर और आगे और जंगल खोदेंगे, यहाँ पे खोदने नहीं देंगे बिल्कुल एकदम।
जी बिल्कुल खोदने नहीं देंगे भाई यहाँ पे, बिल्कुल हम तो डटे हुए हैं ना, दस साल से डटे हैं। हमारे साथ में गलत हुआ है, हमारा जो ग्राम सभा जो है वो फर्जी करके मतलब इन्होंने वन
अच्छा, फर्जी ग्राम सभा के बारे में चर्चाएं बहुत हो चुकी, लेकिन इस विषय पर अभी तक कोई कार्रवाई या फिर से ग्राम सभा ऐसा कुछ हुआ क्यों नहीं?
क्या है देखिए, जब ये जांच हो जाएगी तो खुद मतलब गलत गिर जाएगी, पानी का पानी दूध का दूध हो जाएगा, क्योंकि हम उस ग्राम सभा का मेंबर हैं, हमारे साथ में अन्याय हुआ है, हम खुद हम जान रहे हैं।
दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा एकदम। हम्म। अच्छा, एक संगठन बोलता है यहाँ पर खदान खोलना चाहिए, वो है क्या माजरा?
नहीं देखिए क्या है, यहाँ पे कोई संगठन खदान खोलने के लिए
ये कुछ लोग बोलते हैं खदान खोलना चाहिए, बीच में खबरें वबरें भी आई थी ऐसे करके।
नहीं नहीं, क्या है वो तो कंपनी का वो एजेंट है ना, कंपनी के एजेंट हैं।
अच्छा।
भैया हम नहीं चाह रहे हैं, हम ये जो विस्थापन जो होना है हम लोग, हम तो नहीं चाह रहे हैं, तो कौन बोलता है कि खदान होगा।
जी जी जी। तो भैया आपका नाम मैं पूछना भूल गया था।
जी, मेरा नाम रामलाल सिंह करियाम है।
तो ये थे यहाँ के धरना स्थल पर आंदोलनकारी और फिलहाल ये धरना स्थल पर धरना दे रहे हैं। surguja संभाग की राजनीति में या surguja की राजनीति में टी एस सिंहदेव जी का एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है, आप लोग सब परिचित ही होंगे उनसे। तो तो बाबा आए थे जब यहाँ, तो क्या बोले थे बाबा यहाँ आकर?
जी
कोई बताएगा? आप बताएंगे?
हाँ।
क्या बोले थे बाबा?
बाबा जी वही बोले कि भाई जब आप नहीं चाह रहे हैं तो आपका साथ में हूँ, आप आप डटे रहो, आपका जल जंगल जमीन कोई नुकसान नहीं होगा, इस करके बाबा जी बोले हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
हाँ।
तो बाबा पे भरोसा है?
हाँ, तो बाबा जी बोल दिए हैं तो हम भरोसा कर रहे हैं।
अच्छा।
हाँ।
अब तो भाजपा वाले भी समर्थन दे रहे हैं आप लोग को। बिल्कुल
नहीं, ठीक है, भाजपा वाले समर्थन दे रहे हैं, लेकिन बाबा जी हमारा विधायक हैं।
अच्छा।
हमने उनको मतलब वोट दे के जिताए हैं।
अच्छा।
हमारी बात क्यों नहीं मानेंगे?
मतलब बाबा बोल दिए तो आप लोग को लगभग लगभग भरोसा हो गया, जो आम ग्रामीण है यहाँ के लोग।
जी जी बिल्कुल, क्योंकि बाबा जी हमारे जो विधायक हैं वो हमारी बात नहीं मानेंगे तो किसकी बात मानेंगे?
हम्म हम्म। हाँ, वो तो बोले गोली मैं पहले खाऊंगा करके, और सीएम बोले गोली चलने की नौबत भी नहीं आएगी करके।
जी, गोली जी जी बिल्कुल, लेकिन क्या है देखिए, जब बाबा जी जब बोल रहे हैं तो सीएम जी को मान जाना चाहिए,
मान जाना चाहिए, ये सीधा रद्द कर देना चाहिए।
जी, रद्द कर देना चाहिए। भाई हमारे विधायक जी जब बोल रहे हैं, हमारे दुख को समझ के यहाँ पे जाके मुख्यमंत्री जी के पास बता रहे हैं और राहुल गांधी, माननीय राहुल गांधी जी को भी बता दिए शायद, तो मान जाना चाहिए।
हम्म। हम्म। राहुल गांधी ने तो कहा है मैं साथ में हूँ हसदेव के साथ में, तो कहे कहीं
तो बिल्कुल मान जाना चाहिए मुख्यमंत्री जी को, बिल्कुल मान के मतलब इस क्षेत्र की जो कोयला खदान जो फर्जी हुआ है और आवंटन जो हुआ है उसको रद्द कर देना चाहिए।
मतलब कागज कहाँ अटका है, दस्तखत कहाँ अटका है, अब हो ही जाना चाहिए।
जी, हो जाना चाहिए रद्द,
जहाँ पर भी है तत्काल फैसला हो जाना चाहिए एकदम।
जी जी हो जाना चाहिए।
मान लीजिए सरकार अगर इस फैसले को वापस ले लेती है तब तब की स्थिति में?
जी देखिए, अगर ये जो खदान को आवंटित जो है उसको रद्द कर देती है तो अब क्या है भैया, हमारे जो मुख्यमंत्री का स्वागत है,
सरकार पर भरोसा कायम रहेगा एकदम।
बिल्कुल बिल्कुल रहेगा। आने वाली पीढ़ी तक मतलब सरकार जो जो हमारी जो कांग्रेस सरकार है उस पर हम भरोसा करेंगे और आज भी हैं भरोसेमंद। भूपेश सरकार जी ने हमारे जो 2015 में हमारे इस समिति की सभा में आके खुद बैठ के बात किए हैं कि भैया हम आपको नहीं उजड़ने देंगे, आपके जंगल को हम नहीं उजड़ने देंगे, इतना घना जंगल है, ये हसदेव का कचमेंट एरिया है, कह के गए हैं और आज वो कैसे उजाड़ देंगे?
दबाव भी लगता है राजस्थान सरकार का, पार्टी का दबाव भी।
नहीं क्या है, अब देखिए, अब वो दबाव तो कर ही रहे हैं, लेकिन हमारी भी तो दबाव है ना।
हम्म। मतलब कुल मिला के आप लोग के लिए वो दिन बहुत बड़े त्यौहार से कम नहीं होगा जिस दिन सरकार दस्तखत करके कागजों में जारी कर देगी, यहाँ कोयला खनन नहीं हो, खनन नहीं होगा,
जी, हमारे मुख्यमंत्री जी अगर इस खदान को निरस्त कर देंगे, परसा खदान को, और इस इस क्षेत्र में जो आवंटित खदान है तो धूमधाम के साथ में लोग उत्साहित क्या बोलते हैं, त्यौहार टाइप का मनाएंगे, बिल्कुल मनाएंगे।
त्यौहार बनाएंगे। hariharpur के ग्रामवासियों को त्यौहार का इंतजार है, जिस दिन सरकार आदेश निकालकर इस प्रस्तावित खनन क्षेत्र को नोगो एरिया घोषित कर देगी, यहाँ से कोयला खदान को निरस्त कर देगी। हमारी खबर अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें। CGWALL से manish jaiswal की एक रिपोर्ट hariharpur से।